आगे बढ़ते हैं। नमस्कार, मैं रंजना शुक्ला, आप देख रहे हैं satya Kesari न्यूज़ और आज की कुछ खास खबरों के साथ आगे बढ़ते हैं।
करनाल में आईबी अधिकारी ज्योति की मौत को लेकर करनाल व अन्य जनपदों के सामाजिक संस्थाओं के प्रतिनिधित्व व परिजनों ने मिलकर प्रशासन के सम्मुख अमृतधारा हॉस्पिटल की लापरवाही को उजागर करते हुए जिला उपायुक्त महोदय के नाम व तहसीलदार करनाल को अपना ज्ञापन सौंपा। व जिला पुलिस अधीक्षक की ओर से उप पुलिस अधीक्षक वीर सिंह जी को ज्ञापन सौंपते हुए ज्योति के परिजन पिता करमवीर बौद्ध जी ने अमृतधारा हॉस्पिटल की लापरवाही को उजागर करते हुए कहा कि मेरी बेटी स्वस्थ थी, जिनका आईबी के अंदर सिलेक्शन हुआ और 20 अक्टूबर 2022 को मेडिकल में फिट होते हुए 22 तारीख को अचानक बीमार हो जाती है, जिनको उनके ससुराल पक्ष की ओर से डॉक्टर गजय सिंह, पूर्व डिप्टी सीएमओ की ओर से अमृतधारा हॉस्पिटल में 23 तारीख को दाखिल कराया जाता है। डिग्री होल्डर डॉक्टर ना होते हुए भी एमबीबीएस डॉक्टर द्वारा ट्रीटमेंट हुआ, जिससे कि गलत डोज के द्वारा ज्योति का ज़्यादा ब्लीडिंग होने के कारण 25 अक्टूबर को मौत हो जाती है, जिससे परिवार काफ़ी सदमे में रहा, क्योंकि बेटी को 5 नवंबर को ही जोधपुर में अधिकारी के तौर पर ज्वाइन करना था, लेकिन बेटी परिवार के बीच से चली गई। जम्मू कश्मीर और लद्दाख के नए मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एन के सिंह होंगे। जम्मू कश्मीर केंद्र सरकार ने रविवार को गुवाहाटी उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति एन के सिंह को जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। जम्मू कश्मीर संविधान की छठी अनुसूची के तहत राज्य का दर्जा और विशेष दर्जे की मांग को लेकर लद्दाखी लोगों के चल रहे आंदोलन के बीच केंद्र ने आज केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के लिए नए उपराज्यपाल की नियुक्ति की है। देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने लद्दाख के उपराज्यपाल राधाकृष्णन माथुर का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। उनकी जगह सेवानिवृत्त ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा को लद्दाख का एलजी बनाया गया है। और satya Kesari डायरेक्टर विजय चोपड़ा जी व आंचल जी को शादी की ढेर सारी शुभकामनाएं।
कालका के काली माता मंदिर के परिसर में बनाया गया भंडारा कक्ष में रखा हुआ दान पात्र हुआ चोरी। और सीसी कैमरे में आई हैं चोरी करते हुए दो बच्चों की तस्वीरें। तो आइए जानते हैं मंदिर के सेक्रेटरी पृथ्वीराज जी से।
जो चोरी हुई इसके बारे में कृपया हमें बताएं सर।
श्री काली माता मंदिर में कोई चोरी नहीं हुई है, पहली बात तो ये ध्यान में करने की है।
जी। जी जी।
श्री काली माता मंदिर के साथ ही जो भंडारा कमेटी है, उसके भंडारा कमेटी के हॉल के अंदर जो छोटा गल्ला रखा रहता है, उसमें कल रात्रि में पता चला कि 11 से सवा ग्यारह के बीच में कुछ भक्तजनों ने ना कुछ लोगों ने, भक्तजन नहीं कहूँगा मैं उनको, उन्होंने उस गल्ले को उठा करके और बाहर गिर दिया।
जी। जी जी। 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 जी जी जी।
ऐसा सीसीटीवी कैमरे में वो चीज कैद आई है।
जी जी जी। जी।
वो दो बालक हैं उसमें सीसीटीवी कैमरे में आते हुए।
जी जी।
मंदिर में सामान्यतः वो आना जाना रहते हैं, इसलिए रात्रि में सिक्योरिटी वालों ने को बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं कराया है।
जी जी जी।
अभी वैसे हमने सिक्योरिटी वालों को निर्देश दे दिए है कि रात को दस बजे के बाद किसी को भी मंदिर परिसर में ना आने दिया जाए।
जी, तो क्या इसके बारे में बताएंगे कि ये भंडारा कमेटी का दान पत्र कहाँ रखा रहता है? यहाँ से थोड़ा दूर रहता है क्या?
भंडारा कमेटी को हॉल जो हमने दे रखा है वो भंडारा कमेटी का ट्रस्ट भी अलग है, सारी व्यवस्था भी अलग है, उन्हीं के सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, उसी में ये सारा संज्ञान में आया है।
जी जी। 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 जी।
तो इसके बारे में सारी जानकारी भंडारा कमेटी ही देगी।
जैसा कि सुना आपने सर से कि इनका भंडारा कमेटी का अलग किया हुआ है और दान पात्र चोरी हुआ है वो भंडारा कमेटी का है। धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो देखा आपने सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई दो बच्चों की तस्वीरें। पुलिस को इस बात की सूचना दे दी गई है, जांच पड़ताल जारी है। और आज के लिए बस इतना ही। बने रहें satya Kesari खबरों के साथ। नमस्कार।